दोस्तो नमस्कार किसी को दिया हुआ पहार, गिफ्ट आपकी जिन्दगी में क्या नुकसान ले कि आ सकता है? कभी आपने इस बारे में सोचा है? दोस्तो गिफ्ट किसी को देना नुकसान दे नहीं करता बड़ समटाइम हम कुछ ऐसी चीजें उपहार के रूप में किसी अपनों को दे देते हैं जिसके बाद उसका इंफेक्ट जो होता है वो हमारी जिन्दगी में काफी बूरा आता है तो उसी टॉपिक के उपर आज मैंने वीडियो जो है वो बनाई है कि क्या आपको किसी को वाल क्लॉक जा वाच आपको गिफ्ट करनी चाहिए या नहीं क्या वो आपको गिफ्ट के रूम में लेनी चाहीए या नहीं ऐस्ट्रोगाइड मलिक में आप सबी का स्वाब दोस्तो गड़ी का गिफ्ट के रूम में देना आपकी जिंदगी में आपके जो रफतार है जिंदगी की उसको कही न कहीं रोक सकता है कि दोस्तों कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसको हमें गिफ्ट के सब्रूब जो है वो नहीं देना चाहिए बेसिकली हर ग्रहय कुंडली में कशीजा किसी चीज का कारक होता है यह आपको भी पता है तो शुकर जहां पे बोग विलास है वहीं पे इतर डियो पर्फ्यूम्स यह कुछ ग्रह ऐसे भी होते हैं कि जो वो अच्छी प्लेस्मेंट्स पर बैटे होते हैं और उसका हमें दान जो है वो नहीं करना चाहिए दोस्तों आपके गर में लगी हुई वाल क्लॉक अगर गलत दिशा में लगी हुई है वो भी आपकी जिंजगी में नुकसान नकरातमक उर्जा नेक्टिविटी टेंचन का महोल जो है वो आपके गर में बना सकती है आपकी वाल क्लॉक अगर हुणली के अनुसा अगर में बात करूं तो अगर वो डक्षिन मुखी दिवार की उपर आपकी जो वाल क्लॉक है वो लगी हुई है यकिन मानिये करजा रिष्टों का खराब होना बिमारियां बैक पेन टेंचन यह सब चीज़ें आपकी जिंदगी में चल रही हो गड़ी का डायल जो होता है जिसमें हम उपरी सता बोलते हैं वो कभी भी लाल रंग का आपको नहीं लेना चाहिए यह भी चीज़ आपको द्यान में रखनी है दोस्किए अब नौर्थ इस्ट में लगाएं आपको बहतर जो उसके रसेल्ट हमों मिलेंगे तोस्कों गड़ी का बेसिक सबंद जो होता है वो आपकी कुंडली में बैटे हुए बुद्ध से होता है बुद्ध आपकी जिंदगी का दिमाग है आपकी मान समान है आपकी तरक्की है आपका बिजनस है आपके रिष्टों में आपकी बहने बुआ मासी है वो सबसे जरूरी चीज़ आपकी मेंटल हेल्थ है आपकी चलाकी है जब हम अपनी जर्म कुंडली की बात करें कोई भी घ्रह जब आपकी कुंडली में नेक तबियत का होता है अच्छे असर देने वाला होता ह है उच्छ का होता है तो कभी भी उस चीज़ का दान जो है वो आपको नहीं करना चाहिए दूसरी चीज़ जब कुंडली में ग्रह नीच का होता है नीच अवस्ता का बैठा होता है तो उसका दान हमें नहीं लेना चाहिए बात बुद्ध की कर रही है गड़ी जो है वो है वो भी चल रही होंगी खराब अलेक्ट्रोनिक समान गड़ी के रूम में अगर मैं बात करूं तो वो राहू का होता है अब कुंडली में अगर राहू और बुद्ध खराब हो जाएं तो इनसान की मेंटल हेल्थ को ठीक करना बड़ा मुश्किल है दुवाईयों का सिलसिला डिप्रेशन के हलात इंग्जाइटी ये सब चीज़ें आपकी करके अंदर गर कर चुकी होंगी दोस्तों तो हमेशा गड़ी को सही दिशा में लगाएं और दान कभी नहीं करने दोस्तों को गड़ी जो है वो चलाएमान है तरक्की है आपकी जिंदकी की रफतार को दर्श को देना नहीं चाहिए क्यूंकि अगर आपके कुंडली में बूद्ध देव खाना नमबर छे बैटे हुए हैं अच्छी अवस्ता के बैटे हुए हैं और आपने ब्ध का दान जो है आए काडली में बैटे हुए गड़ी के सिरुप किया तो गड़ी इतनी इमपोर्टन चीज होती है यह हमें तब पता चलेगा जब हमें ये आइडिया होगा कि हमारी कोड़ी में बुद्ध देव बैठे कैसे है उसी कंडिशन में अगर बुद्ध नीच के हैं बार में बाब में नीच के होते हैं बुद्ध अश्टम बाब में खराब फल देते हैं नाइंथ हाउस में खराब फल देते हैं ग्यार में बा की negativity को कहीं न कहीं खराब करेगा आपके गर के अंदर नक्राफ में पुर्जा पैदा करेगा और सबसे जूरी चीज जो ग्रैकुनली में खराब है उसकी चीज आपके गर में आएगी ही आएगी और वो चलेगी भी नहीं कुछ त्रेवाद वो खराब भी हो जाएगी दोस्तो तो ये ग्रैहों की विडंबना है negativity को बढ़ाने वाली बाते होती हैं तो जब भी आप गड़ी market से purchase करें तो सबसे पहली बात उसका जो strap होता है अगर आप हाथ में बाद रहे हैं तो उसका strap कभी भी आपको लाल रंग का नहीं लेना तो कि लाल रंग मंगल का है और गड़ बुद्ध है जब आपस में मिलते हैं तो यह मंगल बद बनाते हैं तो इस चीज़ का आपको द्यान रखना बड़ा जरूरी है गड़ी को हमेशा दोस्तों आपने गुलाई के सबूप लेना है कभी चोरस नहीं लेना अकार जो होता है वो चोरस जबे वाला वह आपको अव और ऐलक्ट्रॉनिक आइटम्स स्पैशली मैं अलक्ट्रोनिक आइटम्स की बात कर रहा हूं वो कोई गड़ी ओ कोई ट्रांजिस्टर हो कोई कशने कई प्ले स्टेशन हो कुछ बही ऐसे वस्तागा हो तो वो खराब नहीं होना चाहिए जब सक आपप गार में इलेक्त्रॉ के रूम में देना और लेने के बारे में एक सिंपल सा नियम मैं आपको बता देता हूं कुंड़ी में जो गहे आपकी अच्छी वस्ता का होगा उसका दान आपको कभी नहीं करना और जो नेक्टिब वस्ता का होगा उसका दान आपको नहीं लेना यह बेसिक नियम है जोतिश क दूसरी कंडिशन में अब आपने गड़ी किसी से पहार के रूप में ले ली अब आपके दिमाग में चल रहा है कि क्या मुझे ये बांधनी चाहिए या नहीं दोस्तों इसमें बेसिक मित्थ है ये है कि आगर आप उनसे कुछ दक्षना से रूप ले ले लेते हैं तो ये यो को जो है ये कड़ जाता है लेकिर आगे फ्यूटर में आपको इन चीजों का धियान रखना जाहिए जो ग्रह आपका अच्छा है उसका दान नहीं करना अब शनी सब्तम बाब में उच्चके होते हैं आपको कभी भी शनी के दान जो हो बिलकुल नहीं करने चाहिए शुकर प्रेबार में बाब में उच्छके होते हैं तो प्रफिूम इत्र के दान नहीं करना जाहिए चटे बाब में बहुत बुद उच्छके होते हैं तो उसके average में आपको कुछ दक्षना जो है वो जुरूर देनी चाहिए तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो किर्पा चैनल को स्पोर्ट कर दीजेगा ऐसी ही वीडियो कॉंटेंट हम आपकों के लिए बनाते रहेंगे आज के लिए दोस्तो इतना ही मिलते हैं के लिए वीडियो में इसी और टॉपिक के साथ शुब रात करें